नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कलाश 12 का चोक्रफिस सब्जेक्ट जो एक्जाम के नए पेटर निकर नुसर इस वीडियो में बताया जा रहा है तो चलिए इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को सुरुवात क करते हैं तो सबसे पहला कोचन दिया है आधुनिक मानो भूगल के जनक है तो ओप्शन ये में है फ्रेडिक रेडियल ओप्शन बी में वारनेशिस ओप्शन सी में चाल्स डार्विन ओप्शन डी में एलेन सेंपल तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा ओप्शन ये भूगल का जनक माना जाता है तो भूगल का जनक युनान को माना जाता है इसका करेक्ट अंसर ओप्शन नमर ये है नेश्ट कोचन देखते हैं कोचन नमर थ्री तो कोचन नमर थ्री में बोला है उन्हेस सो नब्य का दसक भूगल के किस उपरांग के लिए जाना जाता है ज वजाना जाता है है इसला क्ले नंबर 5 कोण एक जनसंह्याँ परिवर्तन कार्की नहीं है जो निच्छे दिया गिया है उसमें जनसंह्या परिवर्तन का कार्की नहीं है तो इसका गारेक्टर अंसर हो जाग है Online 16 ऊवास है जो जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है अब हम लोग लेश्ट कोचन देखते हैं कोचन नमबर 5 कोचन नमबर 5 में बोला है किस महादीप में सारवद्धिक जनसंख्या घनत पाये जाता है किस महादीप में सारवद्धिक जनसंख्या घनत पाये जाता है इस्ट क्वेचन देखते हैं, क्वेचन नमबर 6, जनसंख्या वितरन को परभावित करने वाले कारकों में से महतपूर्ण कारक कौन सा है, जनसंख्या वितरन को परभावित करता है, उसमें महतपूर्ण कारक कौन सा है, तो इसके कैरेक्टर अंसर हो जागा, ओप्शन नमबर डी जलवाय जलवायों सो जनसंख्या वित्रण को ज़्यादा प्रभावित करता है नेश्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 7 चीन की अबादी है जो चीन का अबादी है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर C 1.3 अरब है चीन के अबादी 1.3 अरब है नेश्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 8 क्वेशन नमबर 8 में बोला है विश्वा के किस महादीप में 90% से अधीक अबादी नगरी है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा ये उत्तर अमेरिका में 90% से अधीक अबादी है नेश्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 10 क्वेशन नमबर 10 में बोला है प्रात्मिक विद्याले अस्तर की आयू सिमा क्या है जो प्रात्मिक विद्याले में की आयुसी में क्या होती है तो 6 से 11 वर्स होती है नेश्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 11 तो 11 में बोला है निमलिखीद में से किस देश का मानो विकास उचकांग भारत से उच नहीं है तो इसका क्यारेक्ट आंसर हो जागा स्रिलांका नेश्ट क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 12 12 में विश्व की नगरी जनसंक्या में 40 वर्स विरिद्य हो रही है जो विश्व में नगरीयों की जनसंक्या में विरिद्य हो रही है वो कितना हो रहा है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number C 6 करोड 6 करोड इसका विरिधी हो रही है next question देखते है question number 13 13 में खनीज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कोन सा है जो खनीज तेल का में सबसे बड़ा उत्पादक कोन सा देश है सहुद्धी और आप इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number C next question देखते है question number 14 14 में पूछा है निमलीखित आर्थिक किरियाओं में कोन गरामिन अधिवासियों से सम्बंदित है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number C तिर्थियक तिर्थियक है जो गरामिन अधिवासियों से सम्बंदित है अब कोन सा निमलीखित देखते है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number C चेन में इसका करेक्टर अंसर हो गया चेन नेश्ट कोस्चन देखते है question number 16 तो कि 16 में है वीश्व में ताबा आयस का सबसे बड़ा उत्पातक तेज है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number ये चेनली नेश्ट कोस्चन देखते है question number 17 17 में पुछा है भारत की कुल जल संख्या का कितना परतिस्द उत्री मैदान में बचता है जो भारत के कुल जल संख्या है वो कितना परतिस्द उत्री मैदान में बचता है तो इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा option number A टूबा थिरी परतिस्द टूबा थीर पर तीस्यत है जो उतर मेदान में बचता है नेक्ष्ट कोचन देखते हैं कोचन नमर 18 को अम लोग देखते हैं छेत्रफण और जनसक्या के अनुपात को क्या कहते हैं छेत्रफण और जो जनसक्या के अनुपात को क्या कहते हैं ठीक है तो इसका correct answer हो जाएगा option no.18 का D जनसख्या घनत है 19 पे पुछा भरत वे कौन से पडुसी देश के सबसे अधिक परवासी आए है जब भरत वे सबसे कौन से पडुसी देश का जो भरत आए है तो इसका correct answer हो जाएगा option no.C बंगला देश बंगला देश का सबसे अधिक परवासी हमारे देश में आये हैं अब नेश्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमर 20 20 में क्या पुछा है तो 20 में पुछा है कि किस फ़सल को उजाला सोना कहा जाता है किस फ़सल को उजाला सोना कहा जाता है तो इसका character answer हो जाएगा option number B का पास को next question देखते है question number 21 21 में है भारत की सबसे लंबी नदी कोण है तो इसका character answer हो जाएगा option number E गंगा नदी जो भारत की सबसे लंबी नदी है next question देखते है 22 22 में पुछा है नागा अर्जुन सागर परयूजना किस नदी पर इस्थित है जो नागा अर्जुन पर इस्थित है वह किस नदी के किनारे इस्थित है तो इसका character answer हो जिएगा Krishna Krishna नदी के किनारे इस्थित है next question देखते है 23 23 में विजए नगर इस पाद केद्र किस राज्य में अवस्तित है तो इसका character answer हो जाएगा observer नंबर ये करना टक में निमली खित next question देखते है question नंबर 24 तो 24 में पुछा है निमली खित में से कोण राज गोडवाना कोईला के लिए परसीद है कोण राज जो कोईला के लिए परसीद है तो इसका character answer हो जाएगा option number D जारखर जोब हमारा राज है वो गोडवाना लेट के लिए कोईला के लिए परसीद है question देखते है question number 25 25 में पुछा है कीज खडीज को तरल सोना कहा जाता है तो इसका character answer हो जाएगा option number D petroleum को petroleum को तरल सोना कहा जाता है question number 26 26 में निवलीखित में से कोई सा उर्चा का अडवेड़ी करन्य सरोत है तो इसका character answer हो जाएगा option number C ताप ताप है जो उर्चा का अडवेड़ी करन्य सरोत है नेश्ट कहचन देखते है नेश्ट कहचन 27 27 में पुछा वेगनिज का सबसे बड़ा भड़ार किस राज़े में है नेश्ट कहचो सबसे बड़ा भड़ार किस राज़े में है तो इसका character answer हो जाएगा option number B और इसा में नेश्ट कहचन देखते है question number 28 28 में निवलीखित में से कोई सा एक अस्तल बंद पंद है तो इसका character answer हो जाएगा option number नेश्ट कहचन देखते है question number 29 29 में पुचा भारत में किस अस्तान पर भूमिगत रेल मारग है तो इसका character answer हो जाएगा option number D कोलकत्ता में जो कोलकत्ता में है नेश्ट कहचन देखते है question number 30 30 में पुचा है किस पर दुसर दुवारा सारवदिरिक विमारिया होती है जो किस पर दुसर से सारवदिरिक विमारी होती है तो इसका character answer हो जाएगा जल जल से अधिक विमारी होती है thank you कि यह हैं झाब दूवपा हम इनो झाफ ही आपाः हूब झाल झाल